पर्मिश्र पिता का धनेवाद इस समय में उसने मुझे मुझे मोका दिया अप लोगों के बीच में वचन बाटने का पर्मिश्र की वचन से सीखेंगे प्रेज़ितों कि फुस्तक उसका एक अध्याए से आगे तक उने लिया है और इसमें हम सीखेंगे कि कलिशिया के तोर पर हमारी विचार ये होनी चाहिए हम बाकी बातें बहुत सी सोचते हैं हमारे जीवन के बारे में अपनी करियर के बारे में बहुत सी चीज़ें चोचते हैं लेकिन हमारे लिए जरूरी है कि हम ये भी सोचें कि हम सब मिलके एक कलीशिया हैं हम विस्वाजिय का समू एक साथ मिलकर एक कलिशया को जन्म देता है, कलिशया त्यार होता है सो हमारे जिम्मेदारी ये भी है कि हम कलीशिया की बारे में सोचें कि कलीशिया जिसका हिस्सा मैं हूँ जिस कलीशिया में परमिश्ट ने मुझे रखा है जिस कलीशिया में परमिश्ट ने मुझे स्थापित किया है जिस कलीशिया में मैं सीखता हूँ उस कलिशिया की उन्नती के लिए मैं क्या करशकता हूँ उस कलिशिया क्यों आगे बढ़ाने में मैं क्या योगदान दे सकता हूँ हमें ये सोचने की जरूरत है और आज इनी बातों को हम परमेश्र के वचन से सीखेंगे कि वो कौन सी बात है, जिने हम करके, जिनमें हम हिस्सा लेके, परमिश्र की जो कलीशिया है, उसको एक गती दे सकते हैं, उसकी आत्मा की सहायता से, और कलीशिया होने के नाते, उस योगदान का जो योगदान है, वो हम सब एक-एक मिलकर देंगे, तब ऐसा संभव हो आलेलुया, प्रेडितों के काम किताब को लिखने वाले लेक लुका है, दोनों किताबे लुका, रचित सुसमाचार और प्रेडितों के काम, दोनों को लुका ने लिखा है, और दोनों किताबों को एक ही व्यक्ति के लिए लिखा गया है, जिसका नाम थियोफिलुस यहां पर दिया गया है। प्रेजितों के काम में अकेले 28 चैप्टर हैं 28 अध्याई हैं और लुका में भी कोई छोटी पत्री नहीं है इतनी बड़ी पत्री को उसने लिखा यानि कि उस टाइम पे टाइपिंग रेटर नहीं होते थे लैपटोव गएरा कुछ नहीं होता था तो लोग वो हाथ से लिख लिखा है और उन बुरियादी बातों को उसने एड़ किया है वो सुरू में ऐसे लिखता है कि मैंने उन बातों को इसमें लिखा है जो येस्व मसी ने करी और जो सिखाई हालेलुया तो लुका एक पैसे से एक डॉक्टर थे एक वैद थे और हम आगे की पत्रियों में कि मिस्णरी यातराओं में लुका का बहुत योगदान रहा है और उनी वहां से जानकारी हासिल करके लुका इन सारी बातों को अपनी पत्री में लिखता है अपने दोस्त के लिए लेकिन आज ये पत्री हमसे भी बात करती है ये सिर्प थियोफिलस के लिए नहीं ये आज ह उने किये और जो सिखाए Worlds और अध्याए एक में हम प्रभि यسज्व मसी को पुनुरुथान प्राप्त किये हूए यहष्व को देखते हैं persistent यह two- reproductive देखते हैं और एक बड़ी अच्छी बात मुझे यह लगती है कि प्रभ यहस्व मसी के अंतिम सब्द अंतिम बातें जो थी वो परमेश्र के राज्य के बारे में थी अलेलूया परमेश्र क्या जो सुसमाचार परमेश्र का राज्य की बाते जो है वो सच में परमेश्र के रिदय की धड़कन है उनके अंतिम सब्द परमेश्र के राज्य को लेकर थे हम पढ़ते हैं और प्रभु येश्व मसी मुर्दों में से जिंदा होने के बाद 40 दिनों तक अपने चेलों को दिखाई देते रहे 500 से अधिक लोगों को उन्होंने अपने दर्शन को दिया और उनको पर आगे की सेवा के लिए उनको प्रभु ने तियार किया उनको हिम्मत दी उनको और भी ज्यान दिया कि वो आगे चलकर परमेश्व के राजजी के लिए उपयोगी हो सके और अध्याए एक में ही हम प्रभु येश्व मसी के सुरगा रोहन से के समय हम एक बात और पाते हैं वहाँ पर पवित्र आत्मा के आगमन के बारे में बताए गया है कि पवित्र आत्मा तुम पर आएगा और पवित्र आत्मा के आगमन के साथ-साथ एक चीज और हम पाते हैं वो है बुलाहट का स्पस्टी करण प्रभू बताते हैं कि तुम्हारी बुलाहट क्या होगी बुलाहट को पुईतरात्मा के आगमन के साथ साथ हमारी बुलाहट का स्पस्थी करन चेलो की बुलाहट का स्पस्थी करन प्रभू यसमसी वहाँ पर करते हैं वो बुलाहट क्या थी? वो हमें जानने की जरूरत है लेकिन वो बुलाहट सिर्फ उस वक्त उन 11 चेलों के लिए नहीं थी वो बुलाहट आज हमारे लिए भी है अगर हम ये कहें कि वो बुलाहट सिर्फ चेलों के लिए थी तो आज हम मसी नहीं होते ये बुलाहट सार्वभूमि कलीशय के लिए है हम सब के लिए है वो बुलाहट क्या है प्रभु येश्व मसी के गवाह बनना हललुया क्या है बुलाहट प्रभु येश्व मसी के गवाह बनना और ये बुलाहट किसके लिए है सब लोग कहेंगे ये बुलाहट मेरे लिए है किसके लिए है ये बुलाहट हम सब के लिए एक-एक के लिए जो यहाँ पर उपस्तित है हम सब के लिए ये बुलाहट है कि हम उसके गवाह बने क्या लिखा है एक का आठ में लिखा है जब पवित्रा आत्मा तुम पर आएगा तब तुम सामर्थ पाऊगे और येरुसलेम सारे यहुदिया और सामरिया में यहां तक कि पृत्वी के छोर तक तुम मेरे साक्षी होंगे हललुया पवित्रा आत्मा तुम पर आएगा तुम मेरे गवाह ठहरोगे, कहां तक? पृत्वी के छोर तक अलेलुया, पृत्वी के छोर तक गवाह होने के लिए परमेशन ने हमें चुना है हम अपने जीवन के द्वारा इस बुलाहट को हमें पूरा करना है लेकिन पहली बात तो ये जानना जरूर आप अपने आप से ये ही पूछे कि क्या मैं इस चीज को इतने सालों में क्या मैं इसको लेकर चला हूँ गवाह बनना हमारे लिए हमारी पहली बुलाहट हमारा परमेशन के लिए गवाह बनना है, हललुया तो उसका आत्मा, पृत्रा आत्मा का आगमन जब वहाँ पर हुआ तो उससे उन्होंने सामर्थ प्राप्त की और प्रभू की इस बुलाहट को प्राप्त किया जो आज हम सब के लिए है कि हम उसके गवाह बने, हललुया तो एक चीज से यहाँ पर अध्याए एक में जो मैतोपूर्ण सीखने की वो यही है कि हम सब उसके गवाह हैं क्या है, क्या है हम सब उसके गवाह हैं हललुया अध्याए दो में जब हम जाते हैं प्रभू येश्व मसी के प्रतिग्या अनुसार पिंते कुस्त के दिन जिसे कटनी का पर्भ येहुदी लोग कहते थे, फसलों को काटने का जो समय आता था फसलों को परमेश्व के समू करपन करने का जो समय आता उसे कटनी का पर्भ कहते थे और इस कटनी के पर पिंते कुस्त के दिन पईत्र आत्मा चेलो और वहाँ पर उपस्थित लोगों के उपर उतरता है हललुया और इस समय संसार भर के यहुदी लोग अलग अलग जगह से अलग अलग भासा बोलने वाले यहुदी लोग जो परमेशर के चुनिवी प्रजा के लोग थे वो इस जगह पर आकर इस परव को मनाते थे इस परव को मनाने के लिए दूर देसों से यहुदी लोग चल कर आते थे और ऐसा लगता है कि यह लोग वही पर आसपास में जहां पर वही परव मनाया जाता था उसकी आसपास में यह लोग इकठा हुए थे और जब ये लोग वहाँ पर इकठा होकर पवित्र आत्मा का इंतजार कर रहे थे अराधना और प्राथना के साथ जब पवित्र आत्मा का इंतजार कर रहे थे तो हम अध्याई दो के एक से चार में देखते हैं कि पवित्र आत्मा अद्भूत रीती से उन लोगों के उपर आके ठहरता है हललुया और आज भी वो पवित्रात्मा हमारे लिए हमेशा परमिश्य की महीमा के लिए हमारे शाथ खड़ा रहता है पवित्रात्मा के आगमन के बाद जब पवित्रात्मा इस संसार में आया तब उस आगमन के बाद में एक बड़ा अदबुत दोर सुरू होता है प्रभ येश्वमसी पहले अपनी देह में लोगों के साथ में थे लेकिन अब इस समय पिंतेकुस्त के दिन के बाद वो आत्मा में हम सब के साथ में है आत्मा में उन सब के साथ हुचल रहे थे एक बड़ा अदबुत दोर वहाँ पर सुरू होता है हम प्रेज़ दो उसका प्रभु को तीन बार मना किया था जब उसको महायाजक कैफा की घर में ले जाया गया था और जब किसी स्रेंड से पहचान कर कहा कि तू भी तो इसके साथ में है तो उसने कहा था कि मैं नहीं जानता कि तू किसका जिक्र कर रही है मैं नहीं जानता तू क्या बात कर रही है यह वो पत्रस है जिसने तीन बार प्रभु का इंकार किया था लेकिन आज यही पत्रस पिंतकिस्त के दिन यही पत्रस जब पवित्र आत्मा का सामात इसके जंदगी में उत्रा जब पवित्र आत्मा के अद्बुत उपस्तित इसके जंदगी में आई तब इसके अंदर का डर जो था वो खत्म हो गया और ये उन कटर यहुदियों के बीच इंडिरेक्टली बोला नहीं, तुम लोगों ने उस जगत के उद्धार करता को खुरूश पर चढ़ा की मार डाला, और जब पईत्रा आत्मा में होकर परमेश्र की वचन को जब पत्रस वहाँ पर सुना रहा है, तो आगे जब हम पढ़ते हैं उसमें ये लिखा है, वो लोग वचन सुनकर उनके रिदय छिद गए, क्या सुनकर? वचन सुनकर उनके रिदय छिद गए, प्रियकलीसिया मैं आज मैं ये बताना चाहता हूं कि वचन की सामर्थ आज भी वैसे ही काम करती है, आज भी परमेश्र का वचन लोगों के रिदयों को छेदता है, लेकिन का वचन बताने की जरूरत है एक गवाह बनके उसके वचन को बताने की जरूरत है जब वचन हमारे मुख से निकलता है, जब वचन पवितरात्मा के 20 से 1 में होके बोलते हैं तब लोगों के रिदय को छेदता है यहाँ पर भी वही है जब वचन उन्हेंने सुना उन्हें के रिदैच छिद गए और उन्हेंने क्या कहा कि हम अब हम क्या करें दिन वो उनको कहता कि परशाताब करो और मैं ये जानता हूँ कि तुम लोगों ने अग्यानता वस्थ किया है जान बूज कर नहीं किया लेकिन ये अग्यानता वस्थ किया और ये परमेशर की योजना अनुसार हुआ है ताकि उसके बलीदान के दोरा हमसे बाद जाद हो सके उसने कहा कि तुम पर्चाताब करो और जब उसने सुसमाचार सुनाया, वचन सुनाया वहाँ पर लिखा है कि उस दिन तीन हजार लोग उनमें मिल गए हललुया, कितने लोग उनमें मिल गए तीन हजार लोग वहाँ पर मिल गए प्रारंभिक कलीश्या का ये अद्बुत दूर्थ उस समय पवित्रात्मा के बाद में आया एक बार में परमिश्र ने इतनी बड़ी कलीश्या को त्यार किया उसकी वचन की सामर्द से उसकी वचन की सामर्द से कैसे क्योंकि उसके लिए वो गवाह बन के खड़े हुए थे उसके लिए उन्होंने परमिश्र के लिए उन्होंने अपने मूँ को खोला था उन कटर लोगों के बीच में उन्होंने परमिश्र के लिए अपने आपको खड़ा किया था जब उन्होंने अपने मूँ को खोला तब लोगों ने प्रभु को स्वीकार किया हम कई बारी अपने आपको रोक लेते हैं सच बताए कितनी बार ऐसा होता है कि आप कहीं पर जा रहे हैं या आप कहीं पर खड़े हैं या आप कही पर ट्रैवल कर रहे हैं लेकिन अपने आप से ये पूछे बोख तो आया था सुनाने के लिए लेकिन कितनी बार ये बोख आने के बाद हमने लोगों को सुनाया वचन पवित्रात्मा की एगवाई को हम इस परकार कई बर इग्नोर करते हैं जब आपके मन में आ रहा है कि उसे वचन सुनाओ तब हमें वचन सुनाना चाहिए तब ये चिंता ना करें कि वो सामने वाला सुईकार करेगा या ना करेगा आगी का काम परमिश्र का है हमारा काम है बीजबोना जो परमिश्र ने आपको दिया है जब आप वचन सुनाते हैं तो डेफिनेटली पवित्रात्मा कारिय करता है हललुया सो हमें गवाह के रूप में परमिश्र के वचन को हमेशा बताना है और जब हम बताते हैं सच में लोगों के रदय में जो लोग परमिश्र के राज्यों के लिए तियार किये गए है सच में वो परमिश्र की भवन में आएंगे हललुया और यहां पर जब पवित्रात्मा से यह लोग भर जाते हैं यहां पर एक प्रगतिसील कलिश्या का जन्म होता है हललुया प्रगतिसील मतलब एक लगातार बढ़ने वाली कलिशिया का जन्म होता है एक ऐसी कलिशिया त्यार होती है जो लगातार उन्नती करती है लगातार बढ़ते जाते हैं एक प्रभाव साली कलिशिया का निर्मान हम यहाँ पर देखते हैं लेकिन अब हमें ये सीखना है कि ये निरंतर बढ़ने वाली कलिश्या ये निरंतर उन्नती करने वाली कलिश्या कैसे तियार हुई इसके अंदर वो कौन से हिस्से थे जिनके द्वारा ये संभव हो पाया और आज हम यहां से ये सीखेंगे कि आज मैं अपनी कलिश्या में उस कार्य को कैसे कर सकता हूँ या कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ एक प्रगति सील कलिश्या में क्या चीजे होती हैं कैसे ये कलिश्या तियार हुआ हम देखते हैं वचन में कि संपूर्ण कलिश्या एकचित एक मन थी हलेलुया कैसे थी संपोन कलीशिया एक मन थी एकचित उनका मन एक था वो सब लोग एक साथ इकठा होकर परमेश्र की अराधना में एकचित को दिखाते थे परमेश्र की बुलाहट के प्रती उनके वो एकचित थे परमेशर की सेवा को लेकर वो एकचित है उनका मन एक था और ये बात बिल्कुल साफ है कि जहाँ पर एकचित नहीं होते वहाँ पर पवित्रात्मा का कारिय बिल्कुल नहीं होता पवित्रा आत्मा के कार्यों को हम तभी देख सकते हैं जब हम एक चित होंगे, एक मन होंगे जब हम प्राथना के लिए आते हैं, जब हम यहाँ पर एकठा होते हैं, हम किस मन से आते हैं हमें ये देखना है, इस कलीशिया का जो दोर शुरू हुआ, उससे पहले ये वचल लिखा हुआ है, कि वो एक चित थे, एक मन थे, एक चित होकर, एक मन होकर ये परमिश्ण के लिए करते थे, ये जो भी करते थे, एक मन होकर करते थे समपून कलीशिया एक मन थी, किस चीज में एक मन थी, सिक्षा पाने में एक मन थी, इनको पता है, एक मन अगर यहाँ पर एक चीज देखने को मिलती है, कि जब कलीशिया बढ़ने लगी, तो ऐसा लगता है कि अब उनको ये महसूस हो गया था, कि अब परमिशर बड़े अद्वुत तरीके से कार्य करेगा लेकिन हम कम लोग हैं इसलिए हमें लोग चाहिए और इसलिए लोग चाहिए तो लोगों को सीखने के जरूरत है ताकि वो सीख के आगे बढ़ें क्योंकि परमिशर ने हमें बुलाहट दी है हमें गवाह बनाया है किस बुलाहट कोंची बुलाहट हमें दी है कि प्रत्वी के छोर तक हमें उसके गवाह बनने है उस दर्शन को ध्यान में रखते हुए उस परमिशर के अंतिम सब्दों को अपने जहन में रखते हुए वो लोग इस चीज में आगे बढ़ रहे थे कलिश्या के लिए मेहनत कर रहे थे वो एक चित और एक मन थे उनकी आत्मा एक थी सिक्षा पाने में वो एक थे हम अपने आप से ये पूछें कि सिक्षा पाना बहुत जरूरी है परमिश्र के वचन को सीखना बहुत जरूरी है हम मेंसे बहुत हो की ये प्रोब्लम हो सकती है कि आज भी हम मसीह होने के कई साल हमने प्रभू अपने आपको मसीह बताते बता दिये लेकिन हम मेंसे आज भी ऐसे लोग पाई जा सकते हैं जिनको सुसमाचार पूरीते से पता नहीं है क्योंकि सीखा नहीं है शिक्षा पाना हमारे लिए जरूरी है क्या हम सीखने में एक मन है क्योंकि जब तक सीखेंगे नहीं तब तक हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे जितना ग्यान हमारे अंदर है परमेशर उतना ही हमें इस्तेमाल करेगा हमारे उतने ही ग्यान को इस्तेमाल करेगा अगर आपके अंदर थोड़ा ग्यान है तो परमेशर आपको थोड़ा इस्तेमाल करेगा लेकिन अगर आपके अंदर परमेशर का ग्यान को पाने की तलब है आपने उसके कलाम को उसके वचन को अपने जिंदगी में भरा है तो परमिशन अपनी आत्मा के द्वारा आपको बहुत इस्तिमाल करेगा सीखना जरूरी है कई बारे लोग सवाल पूसते हैं कई बारे लोग पूसते हैं कि इसका क्या मतलब है पता होता क्योंकि हमने सीखा नहीं है हम सीखने के लिए क्या करें हम सीखने के लिए हम हमारे सीख्ष्या पाने का एक हिस्सा है हमारे खुद की स्टडी क्या हम खुद बाइबल पढ़ते हैं हमारे सब के पास बाइबल है और ऐसा भी संभव हुए कि इस वक्त हम बहुत से लोग बैटे जिनकी पास बाईबल ही नहीं है घर पे है इधर नहीं है लेकर ही नहीं आएएं है इस शिक्षा पाने के एक हिस्सा ये भी है कि जो बाईबल हमारे हाथ में है हम इसे रोज पढ़ें इसे हम लगातार परमेसर की वचन को हम पढ़ लग लग जगव में हमारे छे होम ग्रूप चलते हैं, सीखने के लिए करते हैं, वो एक फोर्मेलिटी नहीं है, कि बस हमें ऐसे इकठा हुए और दो गीत गाए और हम निकल लिए, वो सीखने के लिए है, वो उसलिए है ताकि हम उन्नती करें, ताकि हम सीखें वहाँ पर, ता पहली बात तो हम यह पूछें अपने आप से, सिक्स्याप आने के छेत्र में क्या हम खुद बाइबल पढ़ते हैं, कितना हम बाइबल पढ़ते हैं, कितने दिन होगे मुझे बाइबल पढ़े हुए, कितने दिन होगे मैंने बाइबल को हाथ भी नहीं लगाया, यह अपने आपको सम्मेलित करते हैं, कितना पार्टिस्पेट करते हैं होम गुरूप में जहां पर बहुत सारे लोग हैं, वहां पर भी होम गुरूप के दिन एक पहली बात तो यह है कि समय पर कभी आना नहीं होता और बहुत से लोग आते भी नहीं है आपको यह पता होना चाहिए कि जो वहाँ पर home group जो हम कर रहे हैं वो आपके फाइदे के लिए है वो आपके सीखने के लिए है ताकि आप उससे सीखो परमिर्सर के वचन को सीखो कितना हम home group में हिस्सा लेते हैं मैं हर बार जब जाता हूँ तो मैं पूछता हूँ लोगों से कि वो क्यों नहीं आया हमेशा एक ऐसा रीजन होता है जो बे तुका होता है जब हमें पता है कि उस दिन हम home group के लिए मिलने वाले हैं तो हम अपने काम काज पहले समाप्त कर सकते हैं हफते में एक दिन मिलते हैं एक घंटे के लिए मिलते हैं लेकिन बहुत से लोग इसे इग्नोर करते हैं इसमें आप लोगों का नुक्सान है एक कलीशिया होने के नाते आप लोगों का फर्ज ये बनता है हम सब का फर्ज ये बनता है कि हम ये सोचे कि कलीशिया आगे कैसे बढ़ेगा कलीशिया उन्नती कैसे करेगा और जब हम ये सोचना प्रारंब करते हैं तो यही चीजे आती हैं पहले तो हमें एक मन होना पड़ेगा देन हमें सीखना पड़ेगा सीखने के लिए बाइबल पढ़नी पढ़ेगी होम गुरूप भी हमें आना पढ़ेगा संडे को हमें यहाँ पर आना चाहिए बाकि जो चीजे उनका सहारा आप ले सकते है दूसरा ये 243 में लिखा है 233 में लिखा है संगती रखनी और रोटी तोड़ने में इसमें पड़े दो का 43 में क्या लिखा है 42 और प्रेरीतों से लगातार शिक्षा पाने संगती रखने रोटी तोड़ने और प्राथना करने में क्या रहते थे लोलीन रहते थे मगन रहते थे किन से शिक्षा पाने में प्रेरीतों से शिक्षा पाने में किस चेज की सिक्ष्या पाने में उसके वचन की सिक्ष्या पाने में उस वक्त बाइबल भी नहीं थी मौखिक तरीके का इस्तिमाल किया जाता था सिखाने के लिए और लोग सीखने के लिए आते थे इसमें लिखाए वो प्रेजितों से लगातार सिक्ष्या पाने में, संगती रखने में, रोटी तोड़ने और प्रात्रा करने में लोलीन रहते थे हमने सिक्ष्या पाने के लिए क्या किया है संगती रखने और रोटी तोड़ने आपर संगती करना एक साथ इकठा होना वही होम गुरूप की बात और परमिश्र के अराधना के लिए वैसे भी हम इकठा होते हैं, बुद्वार को इकठा होते हैं, बाइबल कहती है कि तुम इकठा होना मत छोड़ो, संगती रखना करना मत छोड़ो, कई बार हम बेतु के उनसे हम इनकार की गिनोर करते हैं इन प्रभुपोज के बारे में बात भी किया जाता है, और उस समय में ऐसा होता था कि जब लोग की खठा होते थे, तो वो एक साथ खाना भी खाते थे अब बहुत से लोग कह सकते हैं कि हम भी संगती करते हैं अपने लोगों गरों पर लोगों को बुलाते हैं अब एक साथ खाना खाते हैं सिर्फ खाना खाना एक संगती नहीं है आपने उस वक्त परमेशर के बारे में क्या बातचित की आपने परमेशर के वचन के बारे में क्या बात चित की आत्मिक जंदगी को लेकर आपने क्या बात चित की वो है संगती खाना पीना हमारी प्रात्मिकता नहीं होना चाहिए संगती में वचन कहता जब तुम एक दूसरे से मिलते हैं तो ऐसी बाते क्या करो, जिससे एक दूसरी की उन्नती हो, कैसी बाते हम करते हैं, वो प्रात्थना करने में लोलीन रहते थे, हललुया, मगन रहते थे, खोए रहते, प्रभु के प्रेम में वो पागल थे, संगती, सिक्षा पाने में, संगती रखने, रोटी तोड़ने में, और प्रात्थना करने में वो लोलीन थे, ये वो चीजे थी, पहला तो वो एक मन थे, सिक्षा पाने में, संगती रखने, और रोटी तोड़ने और प्रात्थना करने में, वो एक मन थे, क्या हम इन चीजों को लेकर हमारा मन एक है क्या इन चीजों को लेकर हम सहमत हैं की नहीं है कि हमें ये करना जरूरी है एक कलीशिया होने के नाते जब हम सब मिलकर ये काम करेंगे ये तीन चीज़े अपने जंदकी में रखेंगे तब एक कलीशया को एक नई गती मिलती है कलीशया को बढ़ाने की जिम्मेदारी सिर्फ एक पास्टर की नहीं होती पास्टर का काम है आप लोगों को सिखाना कलीशया की उन्नती के लिए मेहनत तो हम सब को करनी पड़ेगी एक-एक को करनी पड़ेगी जितनी यहां पर उपस्तित है, आपको अपना अपना योगदान देना ही पड़ेगा, जब हम एक साथ मिलकर कलीशय की उन्नती के लिए योगदान देते हैं, तब एक कलीशय को एक नई दिसा मिलती है, एक प्रगति सील कलीशय, एक निरंतर उन्नती करने वाला कलीशय तियार होता है, हम इमें साथ प्राथना करते हैं, यहां पर प्राथना करते हैं, परमिशर हमारे कलीशय को बढ़ा, परमिशर अपने हमारे कलीशय को उन्नती दे, इनको आके बढ़ा, इन्हें बुद्धी दे, समझ दे, ग्यान दे, हम सिर्फ प्राथना करते हैं, जो हम प्राथन के साथ साथ अपने आपको उस कारिय में डालेंगे नहीं, जब तक आप अपने आपको बाहर लेकर नहीं जाएंगे, जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे, तब तक प्रात्ना भी किसी काम नहीं आएगी, प्रात्ना और मेहनत एक साथ चलती हैं, जब आप मेहनत करते हैं, तब परमेश्र का आत्मा हमारे जिंदकी में कारे करता है, जब हम मेहनत करते हैं तब प्रात्ना रंग लीकर आती है, वर नहीं हम सिर्फ करते रहें प्रात्ना, कुछ नहीं होगा, ये लोग मेहनत कर रहे थे, सीखने की मेहनत कर रहे थे, घर घर जाकर रोटी तोड़ने की, घर घ जाकर्शू समाचार सुनाने की मेहनत कर रहे थे हम क्या कर रहे हैं अपनी कलीशिया को एक नई दिसा देने के लिए क्या हमने कभी सोचा भी है कि हमें अपनी कलीशिया को आगे बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए हम सब का योगदान लगेगा कलीशिया को आगे बढ़ाने में इसलिए हम सब को अपने आपको सम्मिलित करना पड़ेगा इसमें कोई सक्नी है सिर्फ प्रात्नाओं में आकर यहाँ पर उपस्तित होने से भी कुछ नहीं होने वाला यहाँ पर जो आप प्रात्ना करते उसे अपने जहन में रखकर उसके लिए मेहनत करना भी हमारे लिए जरूरी है और एक प्रगति सील कलीशिया को तियार करने के लिए और हमें क्या चाहिए हमें एक मन होना पड़ेगा किन चीजों में सिक्स्या पाने में, संगती रखने में फ्रात्ना करने में और हमें क्या करना पड़ेगा उदारता के साथ देने में हमें एक मन होना पड़ेगा कलीशिया में पैसे की जरूरत भी होती है किसी की जरूरत होती है कलिशया की उन्नती में पैसे की जरूरत भी होती है हम जितने प्रोग्राम करते हैं क्रिश्मस का प्रोग्राम होता है हमारा तीन दिन का पहले का प्रोग्राम होता है बाग की चीज़े हम बहुत सारी चीज़े करते हैं कलिशया की भोतिक जरूरते भी हैं और वो भोतिक जरुरत तब भूरी होगी जब हम अपनी जेब से देंगे। एक प्रगति सील कलीशया तियार करने के लिए, एक कलीशया को नई दिसा, एक 29 करने वाली कलीशया तब तियार होती है, जब हम अपने उदारता के साथ हम देते हैं। हम अपने आप से आज ये भी पूछना है, कि क्या मैं परमेश्व के राज्य के लिए देता हूँ। पुराने नियम के टाइम पे जो यहुदी लोग हुआ करते थे, वो 23-24% अपनी कमाई का देते थे। लेकिन बाइबल हमें दस्वांस देने के बारे में बात करती है। क्या हम अपना दस्वांस इमानदारी के साथ देते हैं। हमारी कमाई का दस्वा हिस्सा क्या हम परमेश्व के राज्य के लिए डालते हैं। मलाकी उसका तीन नो और दस वचन में पढ़ूँगा इसमें लिखा है आठ से पढ़ेंगे क्या मनुश्य परमेश्र को लूट सकता है फिर भी तुम मुझे लूटते हो परंतु तुम पूछते हो हमें किस बात में तुझे लूटा है दस मांस और भेटों में पुरान इनियम का वचन है ये कि तुम लूटते हो मुझे किन चीज में दस मांस और भेटों में तुम अपना दस मांस नहीं डालते तुम अपनी भेट नहीं डालते एक कलिश्या को उन्नती करने के लिए आगे बढ़ने के लिए उदारता के साथ देना भी बहुत जरूरी है तभी एक कलिश्या आगे बढ़ता है इन दिनों अपने ये सुनाम सत्संग का जो हालाते वो ज़्यादा अच्छे नहीं है फाइनिसली बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं अगर हम उदारता के साथ दें इमानदारी के साथ दें तो सच में परमिश्या हमें भी बहुत आसीज देगा जरूरी है कि हम इन चीजों को अपने जंदगी में चेक करें क्या हम पहली बात हो यह पूछे क्या मैं कभी मैंने सोचा भी है कि मैं कलीश्या का हिस्सा हूँ उस कलीश्या को उन्नती करने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ आप कर सकते हैं आप सीख कर किसी को सिखा सकते हैं आप सीख कर आगे बढ़ सकते हैं आप कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, आप एक दूसरे से मिलना सुरू किजिए, संगती करना सुरू किजिए, संगती में आईए, बुधवार को आईए, संडे को आईए, बाके जो होम गुरूप होते हैं, उसमें आईए, आपका इकठा होना सच में बहुत बड़ी आसीस को लेक कराता हैं, आप कर सकते हैं, प्रात्ना कर सकते हैं, एक साथ इकठा होकर प्रात्ना कर सकते हैं, अपने घर में प्रात्ना कर सकते हैं, हम अपने आप से ये पूछें कि क्या कभी हमने ये प्रात्ना की है, कि परमिश्र कलीश्या को आप आगे बढ़ाएं, अपने आप से है कि परमिशर मेरे कलीश्या को तू आगे बढ़ा क्या हमने कभी प्रात्नाई की है आप प्रगतिसील कलीश्या को त्यार करने के लिए आपका योगदान ये रहेगा आप एक साथ सब लोग एक साथ मिलके पड़ें एक साथ पड़ें सिक्स्या पाने में आप संगती रखने रोटी तोड़ने में प्रात्ना करने में उदारता के साथ देने में जब हम एक चीत एक मन होंगे तब कलीश्या एक नई गती को पगड़ता है सोच कर देखिए अगर हम ये नहीं कर रहे हैं तो सच में हम कलीश्या की उन्नती में बाधा बने हुए हैं क्या बने हुए हैं अब जब हम ये नहीं कर रहे हैं हम कलीश्या की उन्नती में बाधा बने हुए हैं अच्छा लग रहा है सुनके नहीं लगेगा परमिश्र के राज्य के लिए इस्तिमाल होने वाले लोग हम बने परमिश्र के राज्य में कलीश्य के उन्नती में बाधा बनने वाले लोग ना बने इन चीजों को हमें से याद रखें अगर हम इन चीजों को अपने जिन्दगी में लागू करेंगे इस तरीके से जब हम आके बढ़ेंगे तब कलीश्या का एक नया स्वरूप त्यार होगा जब ये लोग प्रेडित हो रही है उस समय की कलीश्या जब वो सारे इकठा होकर जब वो ये काम कर रही थी वो सिक्षा पराप्त कर रहे थे वो संगती कर रहे थे प्रात्ना कर रहे थे उदारता के साथ दे रहे थे तब क्या हुआ था इसमें लिखा है कि लोग मतलब अपनी जमीनों को बेचकर पैसा दे देते थे अब मैं ये नहीं कह रहा कि आप अपनी जमीनी बेचकर कलीशिया हम पैसा दे उस समय उन लोगों ने जो किया आज हमें वो करने की जरूरत नहीं है आज हम सिर्फ इतना करें कि हम अपने दान, दस्वांस, इमानधारी के साथ दे जब ये लोग इन चीजों को लगातर कर रहे थे तब क्या होता है कलीशिया गिंती में बढ़ती जा रहे थी किस में बढ़ती जा रहे थी गिंती में बढ़ती जा रहे थी परमिश्र परतिदिन उद्धार पाने वालों को उनमें मिला दिया करते थे लगातार लोग बढ़ते जा रहे थे क्योंकि वो मेहनत कर रहे थे जो पीछे हमने देखा वो लोग ये कार्य कर रहे थे लगातार सिक्स्या पा रहे थे सिखा रहे थे, संगती रख रहे थे लोग उसे मिल रहे थे, वचन बाट रहे थे प्रातना कर रहे थे, उदारता के साथ दे रहे थे फलस्वरूप कलीश्या गिंती में बढ़ती जा रहे थी जब वो लोग उस कारिये को पूरा कर रहे थे जब वो अपना योगदान प्रातनाओं में दे रहे थे जब वो अपना योगदान शिक्ष्या पाने में दे रहे थे जब वो अपना योगदान फ्रासनाओं में दे रहे थे जब वो अपना योगदान उदारता के साथ देने में दे रहे थे तब कलीश्या गिंती में बढ़ रहे थी और कलीश्या में चमतकार हो रहे थे लोग बड़ रहे थे, परमिषर लोगों की एक्तामा में जो प्रात्ना हो रहे थिए उनको सुन रहे थे और लोगों के बीच में चिन और चमत्कार हो रहे थे, हम ध्यतीन में अगर हम देखें, तो यहाँ पर एक लंगड़े बिखारी की चंगाई के बारे में लिख्खा है, लोगों को परमिश अपनी आत्म अपनी सामच से परिपून कर रहे थे आज भी पवित्रा आत्मा लोगों के जिंदेगी में अद्बुत काम करता है क्या आप विस्वास करते हैं हाथ उठाई ये कौन-कौन विस्वास करते हैं हलललुया आज भी परमिशर अद्बुत काम करते हैं हमने बहुत से कारियों को देखा है ऐसे कारियों को जो असंभव थे ऐसे बिमारियों को जिनको हम सोच भी नहीं सकते ऐसे ऐसे बिमारियों को परमिशर लोगों की जिन्दगी से दूर किया है हमारे बीच में ऐसे लोग हैं आज भी अद्बुत काम करता है जब हम एक होकर प्रातना करते हैं जब हम एक होकर परमिश्र के सम्मुक इकठा होते हैं तब परमिश्र इस रीती से अद्बुत काम करता है उनके बीच में चमतकार हो रहे थे क्या आपने कभी प्रात्ना की प्रभू कलीशय में चमतकार होने पाएं अद्भुतकारी होने पाएं चमतकार तो रहाचा अजीब सब्द है ये अद्भुतकाम अच्छा सब्द है कलीशय सताओ के मध्य स्थिर रहती है प्रेरितों की काम उसका अध्याचार में जब हम पढ़ते हैं चारगाइक में लिखा है जब वे लोगों से बात कर रहे थे तो याजक मंदिर के सिपाहियों का कप्तान तथा सदूकी उसके पास आए और इस बात से अत्यंत क्रोधित थे कि वो लोगों को उपदेश दे रहे हैं और येश्यू का उदाहरन देकर मृत को के पुनरुत्थान का परचार कर रहे हैं जब प्रेरित लोगों के बीच में सूसामाचार सुना रहे थे तब लोगों ने आकर उनको डाटा लोग उन पर क्रोधित हुए एक चीज हम यहाँ पर यह सीखते हैं कि कलीश्या पर सताव कभी कम नहीं होगा सताव हमेशा आएगा कलीश्या के उपर दुख संकट कम नहीं होगे हमें सताव का सामना कभी भी करना पड़ सकता और आप करते होंगे आप लोगों की अनेकों बातों को सुनते होंगे लोग आपको बोलते हैं यहां पर भी वही हुआ यह कलीशिया बढ़ तो रही है लेकिन लगातार जो कलीशिया बढ़ रही थी तब कलीशिया पर सताव होना सुरू हो गया जब कलीशिया पर सताव होना शुरू हुआ इन लोगों को पकड़ कर जेल में डाल दिया गया क्योंकि ये ये सुमसी का प्रचार कर रहे थे इनको जेल में डाल दिया गया और जब कलीशिया के उपर सताव हुआ आया तो ये कलीशिया के लोग क्या कर रहे थे 4 का 23, 4 का 23 पढ़ेंगे उनको जेल में डाल दिया गया था लेकिन 23 में लिखा है जब उन्हें वहाँ से छोड़ दिया गया तो वे अपने साथियों के पास आए और जो कुछ याजको और प्राचीनों ने उनसे का था उनको सुना दिया उनकी उपर सता हुआ तो उनकी कलीशिया के समुक आकर कहा कि हमारे साथ ये गटना गटी है लोग विरोध कर रहे हैं जब कलीशिया के उपर सताव आता है जब विरोध आता है तब कलीशिया क्या करती है जब उन्हें बतायश में लिखा है 24 में लिखा है 4 के 24 में जब उन्होंने सुना तो वो एक चित होकर उंचे सब्द से परमेशर को पुकारा हाललुया जब उन्होंने सुना कि सताव हो रहा है उस सताव की प्रिस्थिती में और ये सताव करने वाले कोई मामूली लोग नहीं थे ये उस समय के बड़े बड़े राजनिता थे जो उनको सता रहे थे जब सताव हुआ तो ये लोग फिर से यहां पर एक सब्द आया है वो एक चित होकर कैसे? एक चित होकर उन्होंने परमेशर को पुकारा हाललुया हाललुया और आगा हम जब पढ़ते हैं यहां पर लिखा है कि प्रेरित लोग और भी जोस और चिरुन के साथ परमेशर का वचन सुनाने लगे हाललुया विश्वासियों का सामुदा एक मन और एक प्राण था चार के बत्तिस में मैं पढ़ रहा हूँ उनमें से कोई भी अपनी संपत्ति को अपनी नहीं कहता था प्रन्तों उनका सब कुछ साजे का था और प्रेरित बड़ी सामर्थ के साथ प्रभु येश्यों के पुनृत्थान की साक्सी देते थे और उन पर बड़ा अनुग रह था हाललुया तो कलीश्या पर जब सताव आता है एक कलीश्या जो प्रगती सील कलीश्या होती है जो उन्नती करने वाली कलीश्या होती है जिस कलीश्या के लोग फ्राथना करने वाले होते हैं जिस कलीश्या के लोग परमिश्र के लोगों के साथ संगती करने वाले होते हैं फ्रात्रा में लोलीन होते हैं वो कलीश्या सताव आने पर भी खड़ी रहती है अलेलुया एक चित होने की जरूरत है हमारी जीवन में ये कब आ जाए हमें पता नहीं है लेकिन आ सकता है ऐसा नहीं है कि हमेशा सांती बने रहे बड़ी अच्छी बात है कभी भी सताव का सामना हमने कर सकता है हमें करना पड़ सकता है उस समय क्या करना पड़ेगा यहां पर वोई सब्दाया है कि एक चित होकर इन्होंने परमिश्र को पुकारा हलेलुया जिन कलीश्या में जो पीछे हमने तीन कार्य पड़े वो करते हैं वो ऐसी कलीश्या त्यार होती है कि वो कलीश्या सताओं के मध्य भी स्थिर रहती है हलेलुया